हेलो गाइस, जय हिंद मेरे प्यारे साथी दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel educational centre 1947 पर। दोस्तों आज मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर आया हूं। जो दोस्तों अभी न्यू अपडेट निकल कर आ रही है 12 दिसंबर की, ठीक है दोस्तों। क्या 12 दिसंबर की न्यू अपडेट निकल कर आ रही है दोस्तों? इसमें क्या बताया गया है कि रेलवे भर्ती 2020 अगर चयन हुआ तो जाने आरआरबी आपको कब तक देगा पद पर नियुक्ति। दोस्तों इसमें यह दे रखा है कि अगर चयन हो गया, अगर आपकी परीक्षा हो गई तो आपको कब तक नियुक्ति अपने पद पर मिल जाएगी, ठीक है दोस्तों, कब तक आपको नियुक्ति अपने पद पर मिल जाएगी। दोस्तों इसी से इसी अपडेट से संबंधित आज मैं आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बीच में स्किप मत करना। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नहीं हुए तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड वीडियो लाइक करना एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। दोस्तों चलिए बढ़ते हैं अपने न्यूज़ की ओर। तो फ्रेंड्स इसमें क्या दे रखा है, तो दोस्तों मैं आपको इसमें बता दूं, तो फ्रेंड्स इसमें दे रखा है ये ये कह रहा है रेलवे की अगले सप्ताह से शुरू होने वाली परीक्षा को किसी भी तरह गड़बड़ियाँ किसी भी तरह की गड़बड़ियाँ गड़बड़ियों को रोकने के लिए पूरे इंतजाम किए गए हैं, ठीक है दोस्तों। जो भी कोई रेलवे की परीक्षा है, ठीक है, उसमें जो भी कोई गड़बड़ी है उसे रोकने के पूरे इंतजाम कर लिए गए हैं। यानी कि इनके कहने का मतलब ये है कि अब तो परीक्षा होनी ही है, ठीक है दोस्तों। तो इसमें लिखा है महानिदेशक मानव संसाधन आनंद के खाती ने नई दिल्ली वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संवाददाताओं से बातचीत में परीक्षा की तैयारी की जानकारी दी, ठीक है दोस्तों। परीक्षा की तैयारी की जानकारी दी। उन्होंने बताया कि कब परीक्षा होनी है, कैसे क्या है, सब बातें बता दी गई हैं कि किस किस कन, किस किस कैंडिडेट को अपना होम स्टेट मिलेगा, कौन कैंडिडेट बाहर जाएगा, किसके लिए बेनिफिट रहने वाला है, ये सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो प्लीज़ वीडियो स्किप मत करना दोस्तों, लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ दोस्तों बीच में वीडियो को स्किप मत करना। तो दोस्तों उन्होंने बताया है कि उन्होंने बताया कि कंप्यूटर आधारित परीक्षा के लिए कक्ष में प्रवेश, मतलब उन्होंने कह कह दिया है कि कंप्यूटर पर जो हमारी सीबीटी परीक्षा होगी, ठीक है, उसमें कक्ष में प्रवेश से पहले, सही है, पहुंचने से पहले अभ्यर्थी को बायोमेट्रिक, ठीक है, बायोमेट्रिक और फोटो कैप्चर कराना होगा, जिससे कि वो लोग ये जान सके कि हाँ कि यही ये वही कैंडिडेट है जिसने अपना फॉर्म अप्लाई किया है, ठीक है दोस्तों। वहाँ पर आपका चेकअप किया जाएगा। इससे अभ्यर्थी की जगह किसी के अन्य शामिल होकर परीक्षा देने की गुंजाइश नहीं रहेगी। तो दोस्तों यहाँ पर एक बात क्लियर कर दे, कुछ डिफ़ॉल्टर होते हैं कि एग्ज़ाम के लिए आवेदन किसी और कैंडिडेट ने किया, एग्ज़ाम देने कोई और जा रहा है, तो दोस्तों वहाँ पर ये सब कुछ नहीं होने वाला है, किसी भी तरह की गड़बड़ी नहीं होगी जी, जैसा कि आपको पहले ही बता दिया गया है कि किसी तरह की गड़बड़ी नहीं होने वाली है। तो फ्रेंड्स आगे इसमें दिया है कि इंतजाम कर लिया गया, ठीक, गुंजाइश नहीं रहेगी। हालांकि कोविड नाइन्टीन की परिस्थितियों के बीच कराई जा रही, ठीक, कराई जा रही परीक्षा को लेकर रेलवे के विशेष इंतजाम किए हैं। रेलवे ने जो किए हैं विशेष इंतजाम रेलवे ने कर लिए हैं। इसके बावजूद यदि परीक्षा देने पहुंचे अभ्यर्थी में से किसी का तापमान अधिक निकलता है, दोस्तों यहाँ पर जो इन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट बात दे रखी है, कोविड नाइन्टीन की महामारी के चलते अगर किसी भी कैंडिडेट का तापमान अधिक पाया जाता है, कितना तापमान टेम्परेचर उसका अधिक पाया जाता है, तो उसकी परीक्षा उसी दिन नहीं होगी, उसकी परीक्षा आगे बढ़ा दी जाएगी, उसकी परीक्षा नेक्स्ट डेट में होगी, जो उसमें डेट वहाँ पर निर्धारित की जाएगी। ऐसे कैंडिडेट होगी जो जिन पर मतलब क्या बोलते हैं कोविड नाइन्टीन की महामारी का शक होगा, जिन पे कुछ सिस्टम सिम्टम्स पाई जाएंगे, मतलब जैसे खांसी, जुकाम या बुखार ऐसे कुछ लगेंगे, टेम्परेचर हाई हुआ तो उन लोगों की परीक्षा वहाँ पर नहीं दी जाएगी, वो आगे परीक्षा देंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर बता दिया गया है, यहाँ पर दिया है उसे परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं दिया जाएगा अगर उसके अंदर किसी भी तरह का कोई लक्षण पाया जा रहा है कोविड नाइन्टीन के जो महामारी है, कोरोना की महामारी से संबंधित कोई भी लक्षण पाया जा रहा है, तो उसकी परीक्षा नेक्स्ट डेट में अपडेट कर दी जाएगी। ठीक है फ्रेंड, तो दोस्तों यहाँ पर दिया है एक इंपॉर्टेंट बात ये है कि परीक्षा के दौरान कोविड नाइन्टीन के सभी प्रोटोकॉल का ख्याल रखा जाएगा। प्रोटोकॉल यानी कि वहाँ पर बता दिया गया है कि आपको मास्क पहनकर जाना है और अपने लिए अपने साथ एक पानी की बोतल लेके जानी है। ठीक है दोस्तों, क्या पानी की बोतल लेके जानी है। और दोस्तों यहाँ पर छोटी सी सैनिटाइज़र, ठीक है दोस्तों, सैनिटाइज़र की हमने एक छोटा सा ऐसा मतलब छोटी सी डिब्बी लेके जानी, सैनिटाइज़र थोड़ा सा हो उसमें, वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल रहेगा सैनिटाइज़र। ये कि ये तीन चीज़ें वहाँ पर आपको शायद ले जानी हो, ये अनिवार्य हो सकता है। अगर ये ऐसा कुछ हुआ तो आपके एडमिट कार्ड में सबमिट कर दिया जाएगा दोस्तों, आपको बता दिया जाएगा आपको क्या क्या लेके जाना है। तो नेक्स्ट दोस्तों आगे बात करते हैं, तो आपको जो इम्पोर्टेंट बात थी वो दोस्तों इस प्रकार है कि ये कह रहा है एक वर्ष के भीतर सफल अभ्यर्थियों को नियुक्ति, एक वर्ष के भीतर जो दोस्तों सफल अभ्यर्थी, इनके कहने का मतलब है ये यहाँ पर इन्होंने एक बात बता रखी है, सफल अभ्यर्थी जो एग्जाम दोनों सीबीटी क्लियर कर देंगे, उसके बाद अपना स्किल टेस्ट क्लियर कर देंगे, उनके बाद उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद लास्ट मेडिकल होगा, मेडिकल के बाद दोस्तों वहाँ पर लास्ट प्रक्रिया होगी, उसके बाद उनको उनकी चयन प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी, वहाँ पर उन्हें उनकी पोस्ट सौंप दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर यही बताया गया है कि खाती ने बताया खाती ने बताया कि रेलवे की तीन श्रेणियों में NTPC आइसोलेटेड एंड मिनिस्टीरियल और लेवल वन, लेवल वन, वन का मतलब यहाँ पर यह है ग्रुप डी में रिक्त एक लाख चालीस हज़ार पदों के लिए दो करोड़ दो करोड़ चवालीस लाख अभ्यर्थी ने आवेदन किया है। ठीक है दोस्तों, किया है आवेदन किए हैं आइसोलेटेड एंड मिनिस्टीरियल यानी स्टेनो, टीचर, ट्रांसलेटर आदि को सोलह सौ तिरसठ पदों के लिए एक लाख तीन हज़ार अभ्यर्थी की परीक्षा पंद्रह दिसंबर से शुरू होगी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर बता दिया गया है कि जो एम आई कैटेगरी की हैं उनकी जो वैकेंसी आई थी वो सोलह सौ तिरसठ के लिए आई थी, जिसमें कि उन्होंने जिस जिसमें कि एक लाख तीस हज़ार के लगभग इसमें फॉर्म भरे गए हैं। ठीक है दोस्तों, तो इनकी परीक्षा जो है पंद्रह दिसंबर से स्टार्ट हो रही है, पंद्रह से अठारह के बीच इनकी परीक्षा चलने वाली है। ठीक है दोस्तों, तो इनकी परीक्षा होगी तब तक तो हमारा किसी प्रकार का कोई नोटिस आने का चांस ही नहीं है कि हमारा एनटीपीसी का नोटिस आ जाए। तो दोस्तों, तो नोटिस जो मिलेगा हमें एग्जाम NTPC एग्जाम का वो इसी डेट के बाद मिलेगा, अठारह तारीख के बाद। ठीक है दोस्तों, पहले ये परीक्षा सबमिट होगी, इसके बाद ये परीक्षा फाइनल होने के बाद आपको नोटिस मिलेगा। अगर NTPC एग्जाम होगा तो मिलेगा, नहीं होगा तो मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आगे बात करते हैं, यहाँ पर इन्होंने दिया है नॉन टेक्निकल श्रेणी एनटीपीसी में स्टेशन मास्टर, गार्ड, कार्यालय क्लर्क एंड वाणिज्य की क्लर्क आदि के, ठीक है, पैंतीस हज़ार दो सौ आठ पदों के लिए एक करोड़ छब्बीस लाख अभ्यर्थी अभ्यर्थियों के लिए अट्ठाईस दिसंबर से और लेवल वन से लेवल वन ट्रैक, यानी कि लेवल वन का मतलब मैंने बताया था आप group D monitor points man आदि के एक लाख सैंतीस एक लाख सैंतीस सौ उनहत्तर पदों के लिए एक करोड़ यहाँ दिया दोस्तों एक करोड़ पंद्रह लाख अभ्यर्थियों के लिए परीक्षा अप्रैल 2021 से शुरू होगी। ठीक है दोस्तों, अप्रैल 2021 से परीक्षा शुरू होने वाली है। ठीक है, सभी परीक्षा सभी परीक्षा पूर्ण कर एक वर्ष के भीतर सफल अभ्यर्थी को नियुक्ति दे दी जाएगी। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आपने यहाँ पर ये बात साफ साफ क्लियर कर दी है कि अगर जो अभ्यर्थी इस परीक्षा में क्लियर होता है उसे एक साल के अंदर अंदर उसे उसकी पोस्ट दे दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट उन्होंने क्या बताया है फ्रेंड, यहाँ पर दिया है, उन्होंने बताया कि कोविड नाइन्टीन की महामारी, कोविड नाइन्टीन की परिस्थितियों के कारण यह परीक्षा कराने में देरी हुई है। ठीक है दोस्तों, कोविड नाइन्टीन के कारण यह परीक्षा कराने में देरी हुई है क्योंकि यहाँ पर लॉकडाउन लग गया था, जिस कारण परीक्षाएं रद्द हो गई थी। ठीक है दोस्तों, तो इस चक्कर में बहुत लेट हो चुका है, लगभग लगभग दो साल के करीब, दो साल के करीब हो चुके हैं फॉर्म अप्लाई किए हुए, लेकिन आज तक एग्जाम नहीं हुआ। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट इसमें दिया है लेकिन अब इनकी शुरुआत हो रही है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर साफ साफ बोल दिया गया है कि परीक्षाओं की शुरुआत होनी स्टार्ट हो गई है। इन परीक्षाओं को कराने के लिए अभ्यर्थी को उनके गृह राज्य में, दोस्तों मैंने आपको इम्पोर्टेंट बात बताने जा रहा था, वही वो यही इम्पोर्टेंट बात है, उनके गृह राज्य में परीक्षा केंद्र देने की कोशिश की गई है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर बात साफ साफ क्लियर कर दी गई है कि दोस्तों आपको होम होम स्टेट मिलने वाला है। ठीक है दोस्तों, आपको कोशिश ये की जा रही है आरआरबी द्वारा, रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा ये कोशिश की जा रही है कि कैंडिडेट को उसका होम स्टेट मिले, ताकि वो एक रात के अंदर ही अपनी ट्रेवलिंग पूरी करके, अपनी यात्रा पूरी करके अपने एग्जाम सेंटर तक पहुंच सके, ज़्यादा उसे नहीं भागना पड़े। ठीक है दोस्तों, इसलिए तो रेलवे ने इस बात को नज़र में रखते हुए ये टारगेट बनाया है कि अधिक अधिक से अधिक कैंडिडेट को उसके होम स्टेट में ही एग्ज़ाम कराना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारे दिव्यांग लोग हैं, महिलाएँ हैं और दिव्यांग लोग हैं, उनको तो होम स्टेट मिलना ही मिलना है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर उन्हें तो साफ साफ दे दिया गया है कि बहुत कम अभ्यर्थियों को ही गृह राज्य के बाहर जाना होगा, बहुत कम अभ्यर्थियों को। जैसे कि दोस्तों मैं आपको बात कर दूं, जैसे कि अगर कोई कैंडिडेट जैसे कि किसी राज्य का है, ऐसा सपोज करो अगर वो एनसीआर का है, दिल्ली का है, तो उसे दोस्तों गाज़ियाबाद या मतलब आसपास के एरिए में उसका सेंटर आ सकता है अदर स्टेट में, ठीक है दोस्तों। जैसे अगर कोई भी है, जैसे सपोज करो जैसे हम रहने वाले जैसे गाज़ियाबाद के, ठीक है दोस्तों, गाज़ियाबाद के हैं, या जो हमारा लास्ट स्टेट लास्ट डिस्ट्रिक्ट पड़ता है हमारे किसका, यूपी का, ठीक है दोस्तों, तो उसके बराबर में एनसीआर हमारा दिल्ली आ जाता है, ठीक है, दिल्ली हरियाणा। तो दोस्तों ये जो आते हैं ये उसके पास पड़ते हैं, तो दोस्तों उन्हीं लोगों का जाएगा जिनका दूसरा स्टेट पास नज़दीक होगा, उन्हीं का बाहर जाएगा, अदर कोई किसी का बाहर नहीं जाने वाला है सेंटर, अपने स्टेट में ही अधिक से अधिक एग्ज़ाम देने होंगे, ठीक है दोस्तों। अच्छा होगा दोस्तों सबके लिए, क्योंकि सब ज़्यादा से ज़्यादा कम टाइम में आराम से अच्छे से पहुंच सकेंगे और उनके लिए ट्रेन वगैरह सब चीज़ की सुविधा गवर्नमेंट करने वाली, ठीक है दोस्तों। इसमें आगे सब कुछ बताया गया है, प्लीज़ वीडियो बनी रहिएगा। तो इसमें दिया है, ये दिया है दोस्तों यहाँ पर कि महिलाओं और दिव्यांगों के लिए उनके गृह राज्य में ही परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं, ठीक है दोस्तों। हम यहाँ पर दो ये वाली बात क्लियर हो चुकी है। अभ्यर्थियों के अभ्यर्थियों के परीक्षा देने के जाने के लिए, परीक्षा जो देने जाएंगे अभ्यर्थी, उनके लिए रे, रेलवे ने विशेष ट्रेनों का मतलब विशेष ट्रेनों का मतलब उन्होंने व्यवस्था कर रखी है कि उनके लिए विशेष ट्रेनें चलाई जाएंगी, जिसमें कि मतलब कोई भी संक्रमण का कोई भी मतलब उम्मीद ही नहीं है संक्रमण हो पाएगा। हमें कोरोना से मतलब बचने के लिए पूरी पूरा इंतजाम गवर्नमेंट ने कर दिया है, ठीक है, हमारे लिए कि अगर हम एग्ज़ाम देने जाएंगे अपने एग्ज़ाम सेंटर तक तो वहाँ तक हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली रास्ते में, ना आते टाइम ना जाते टाइम, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्या क्या हमें व्यवस्था मिलने वाली है हमारी गवर्नमेंट की तरफ से। तो दोस्तों यहाँ पर दे रखा है, परीक्षा सुव्यवस्थित तरीके से कराए जाने के लिए राज्य सरकारों में मुख्य सचिवालयों मुख्य सचिवाल मुख्य सचिवों को रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष एवं मुख्य कार्यकारी अधिकारी को पत्र लिखा गया है, ठीक है दोस्तों। पत्र लिख दिया गया है कि कैंडिडेट के लिए ट्रेनों की व्यवस्था की जाए, ठीक है दोस्तों। वहाँ पर पत्र आपका पहुँच, आप रिक्वेस्ट पहुँच चुकी है गवर्नमेंट के पास। कोविड नाइन्टीन के सभी प्रोटोकॉल का अनुपालन की बाध्यता को देखते हुए ज़्यादा परीक्षा केंद्र बनाए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर एक बात बहुत ही अच्छी क्लियर कर दी, ठीक है, कोविड नाइन्टीन की महामारी को देखते हुए गवर्नमेंट ने अधिक से अधिक दोस्तों जहाँ पर अगर गवर्नमेंट को एक हज़ार सेंटर बनाने थे उसकी जगह वो हो सकता है पंद्रह सौ कर दे, सोलह सौ कर दे, सत्रह सौ कर दे। वहाँ पर अधिक से अधिक मतलब जितना हो सकेगा, जितना बचाव हो सकेगा गवर्नमेंट कैंडिडेट के लिए उतना बचाव देगी। तो दोस्तों आप एग्ज़ाम देने ज़रूर जाना, आप ये मत सोचना कि कोरोना के चक्कर में कहीं आप सोचो कि हमें कोरोना महामारी हो जाए, बीमारी हो जाएगी या फिर ऐसा कुछ संक्रमण वगैरह की, तुम टेंशन मत लेना उस चीज़ की, सब तुम अपने खुद कवर होके जाना। ठीक है दोस्तों, चाहे सेंटर आपका कहीं भी कहीं भी हो, आपको एग्ज़ाम देने जाना ही जाना है। ठीक है दोस्तों, आपको जाना ही जाना है एग्ज़ाम देने। तो दोस्तों आपसे उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों यही थी एक न्यू अपडेट जो मैंने आप तक पहुंचा दी है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना एंड इसके बराबर में बेल आइकन घंटा से ज़रूर दबा लेना, ताकि मैं न्यू आने वाली न्यू अपडेट आप तक पहुंचा सकूं। सबसे पहले आप तक तभी पहुंचेगी जब आप उसका बराबर वाला घंटा दबा देंगे। ठीक है दोस्तों, बराबर बराबर वाली घंटी दबा देंगे, सब्सक्राइब वाली, ऑल वाली। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद मेरे प्यारे साथियों।